लब अप्रीबन वेल्टम तो एजियो मेटिक्रोस दिस इस लेक्चर टू ओपी टू तो लास्ट लेक्चर में हमने ये चीज़ टी थी टी जेड़ जो सब्डूप्स होते हैं वो एंजेड होते प्रोई भी एंड आपने इंटीजर लिया एंड प्रोई भी हमारे पास एक फिटस्ट इंटीजर है तो एंजेड क्या होड़ा सब्डूप जेड़ इस दो सब्डूप ये चीज आपने प्रूव की थी, फिर उस्टे बाद आपने डिस्टरशन चे दोरान ये देठा होड़ा, त्यादर आप कोई भी सब डूरूप ले रहेो, तिसी साइटलिट रूप तो वो भी चया होड़ा, सब डूरूप भी जो होड़ा, वो भी साइटलिट आने वाला है, आने वाला है सिमिलरली आड़र आप तोई एबिलियन रूप ले रहे हो और उस्ता तोई सब रूप लेंगे तो बोटिया आएड़ा एबिलियन आएड़ा तो इस्ता प्रूफ हम डिस्टरेशन में हीट आ रहेंगे जिए एने सब रूप आफ साइटलेट रूप इस साइगलेट एने अड़ एबिलियन रूपेस अब इस रिजलिटी हेल्प से आपको ये प्रूफ दरना है ची Z चे सारे चे सारे सब्डूरूप जो होंगे वो इसी फॉर्म चे होंगे अज़र आप H कोई भी सब्डूरूप लोंगे Z का तो वो इसी फॉर्म टा आने वाला है तो प्रूफ क्या से टरेंगे इस्टा आपने कोई सब्डूरूप लिया लेट H is any सब्डूरूप ऑफ Z तो आपको चा पता है Z जो है वो चाहे इतर साइटलिट रूप है Z साइटलिट है इस्टा इस्टा टोई भी आप सब्डूरूप लोंगे तो वो भी चाहा आए रहा साइटलिट आए रहा तो यहां से ट्याट अंक्लूड हो रहा है एच जो है वो चाहे साइटलिट है ह साइटलिट है इस्टा मतलब चाहा हुआ आपके पास एटलिमेंट मिले रहा देर एजजिस्ट ए फ्रॉम एच सच देट एच इस जनरेटेड बाई दिस एलिमेंट इस्टा मतलब चाहा होते है आप A to N टाइमस ओप्रेट चाहरेए वेर N बिलोंग्सट टु Z ओप्रेशन हमारा एडिशन है Z अंडर एडिशन आप टाम टार रहे हो तो यहां पे A to N टाइमस ओप्रेट चाहरेंगे तो यह आजाए रहा और यह आप देठों दुर ये टिस्ट रबाबर आ रहे है तो यहां से चाह ठन्स दूरुट हुआ ह्eseo जो है वह टिस्ट रख talk लिया जेड चाह तो वह आप देह पारे हम इसी टाइप टाहे गहा। तो यहां से ट्या प्रूफ हुआ तिए यहां आपकोई भी सब्डूप लो वह इसी फॉर्म्ट रा आने वाला है तो एनी सब्डूप ऑफ जेड्ड कि इस आफ दी फॉर्म nz where n belongs to z वो इसी form टा होड़ा nz टी form में टा होड़ा n ज्या है? टो इंटीजर है तो जैसे इस्टे सब्रूप्स जो होंड़े वो टैसे जैसे होंड़े z, 2z, 3z, 4z, 0z, minus 2z, minus 2z आप देख होंड़े वो exactly 2z के ही बराबर है तो जो भी negative में है minus 3z, वो टैसे बराबर होड़ा 3z जे बराबर होड़ा तो अब हम एक बार unt tardinality चे बारे में पात टरते हैं n आपने कोई natural number लिया जो 2 से बढ़ा है ठीक है? तो unt tardinality आपको पता है हम unt tardinality तो 5n से denote रहेते हैं तो 5n में देखते हैं इतने elements आते हैं तुछ formulas लिखने जा रहे हैं अभी तो 5 अडर आप p.q चूलो इस तो m.n लिखते हैं तो 5mn जो होड़ा वो तिस्टे बराबर होड़ा 5m.5n के बराबर होड़ा अडर m.n टर जी सी डी टिया है बन हैं m.n आप क्या ले रहे हैं तो इस भी दो natural number ले रहे हैं जो 2 या 2 से बढ़ रहे हैं फिटे then setting result क्या है 5p.n जो होड़ा वो तिस्टे बराबर होड़ा p.n-p.n-1 के बराबर होड़ा यहाँ पे p.n क्या है एट प्राइम नमबर है और n क्या है एट नैचुरल नमबर है n आपने टोई भी नैचुरल नमबर लिया तो इट इस्टे बराबर आने वाला है p.n-p.n-1 के बराबर आए रहा और 5m.n इस्टे बराबर आए रहा 5m.5n provided m.n टर जिस्टे डिक्या होना चाहिए 1 होना चाहिए तो लेट से जैसे आप तो देटना है आपने टोई नमबर लिया 250 आप तो देटना है कि 5.2.50 टिस्टे बराबर हो रहा तो 250 को कि प्राइम तर ट्राइजिशन जब आप टरो रहे तो क्या आए रहा 25 then 5 then 2 तो यह आ रहे तो यहां से आप क्या देट पा रहे हो यह है 5 5 चूब इन्टू टू है तो 5 25 टूटा जो जी से डी है वो जहे 1 है इक मेंस एट यह तो यह आए रहा 5 5 चूब डोट 5 2 then 5 5 चूब आपको देटना है तो यह फोर्मूला हम अब यूस कर सकते है तो यह आए रहा 5 चूब माइनस 5 स्ट्वेर तो 5 चूब इस 25 5 स्ट्वेर इस 25 तो यह तिस चे बराबर आजाए रहा 100 चे बराबर and 5 2 आपको देटना है तो यह 2 पार 1 है P ट्या है 2 है N ट्या है 1 है तो यह 2 माइनस 2 पार 0 which is 1 तो यह तिस चे बराबर आए रहा 5 चे बराबर आए रहा तो यहां से यह नमबर जो आ रहा 5 250 जो आएंगे वो ट्या आएंगे 100 इट मिन्स एक U25 तो जो टार्डिनलिटी है U25 तो जो ओडर है इस ग्रूप ता वो टितना है 100 है ऐसे नमबर्स जिन्ता जी सीडी 250 ते साथ बन है और वो 250 से छोटे है वो टितने है 100 है तो अब हम यह चीज देट छोटे हैं तो जी एडर आप टोई ग्रूप ले रहे हो जी हमारे पास एडरूप है और आपने एक एलिमेंट लिया A from G तो इससे जो एलिमेंट्स जनरेट होंगे वो टोन से होंगे इस्टा मतलब क्या है A पार N वेर N बिलोंच टो Z तो अडर ओडर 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 है इनपाइनाइट है तो कोई भी दो पार्स जो हो दी वो सेम नहीं आने वाले यह सेट इड़ेकली च्या हो रहा A पार 0 A पार 1 A पार 2 और सोन सिमिलरली नेडिटिव में A पार माइनस 1 A पार माइनस 2 और सोन तो अब हमें देटना है आप कोई finite cycle भूप ले देओ तो उसमें टितने जनरेटर सोन दे जीटे टितने जनरेटर सोन दे आप बात टर रहा हो तो यह लिठते हैं ति लेट्स से आपने कोई cycle भूप लिया आपने G ये डुड़ोप लिया जो टी साइकलिट है लेट से ये A से जनरेट हो रहा है और इस डूप्ट जो ओडर है वो टितना है N है अब एक पाइनाइट साइकलिट डुड़ोप ले रहे हो तो ट्या बोला रहा है then G is generated by this element A par K if and only GCD of K and N is equal to 1 तो अडर G A से generate हो रहा है तो वो A par K से generate तभी होड़ा जब T and N GCD जा हो 1 हो T and N GCD अडर 1 आया तो A par K से G generate हो जाए रहा और अडर G A par K से generate हो रहा है इस ता मतलब च्या है T and N GCD जा है 1 है तो आप तो च्या पता है G जा है अडर इट cycling group है तो G ता order और generator ता order क्या होता है सेम होता है तो यहां से आपके पास च्या पता चल रहा है इस element ता order भी जो है वो त्या है N है G ता order आपको N दिया रहा है It means that इस ता order भी त्या होड़ा N ही होड़ा अब G में तितने elements आ जाएंगे यह जो set है वो तिस्टे बराबर आने वाला है A par 0 A par 1 up to A par N-1 G में यह N elements आ रहे है A par 0 A par 1 up to A par N-1 तो यहां से आपको च्या पता चल रहा है तो यह अडर आपने कोई भी element उठाया लेटसे हमने A square उठाया यहां से तो वो generator जीटा तभी होड़ा जब टूटा GCD N के सात्या हो वन हो यह parse जो आप ले रहे हैं वो सारी के सारी N से छोटी है और इनका GCD N के सात्या होना चाहिए वन होना चाहिए तो यहां से आपके पास क्या पता चल रहा है तो number of generators यहां से पता चल रहा है Z में G में जो generator से पुट्या है UNT tardinality तो denote रहे है UNT tardinality तो आप इससे denote तर देओ 5N से denote तर देओ तो तिसी साइटली group चिस्ता order N है तो उसमें generators इतने आने वाले हैं 5N generators होनगे और आप तो यह भी पता चल चुटे है तो आप generators टैसे निटालोगे तो आप तो देओ ने टिन्टा जी से डी सिट्स टे साथ 1 है 0 टा जी से डी सिट्स टे साथ 1 नहीं है तो यह नहीं आए रहा 1 टा जी से डी सिट्स टे साथ 1 है इतमेंस देओ यह element आए रहा 2 टा जी से डी सिट्स टे साथ 1 नहीं है तो यह generator नहीं हो रहा A पार 3 3 टा जी से डी सिट्स टे साथ 1 नहीं है it means that a par 3 generator नहीं हो रहा a par 4 ता gcd, 4 ता gcd 6 टे साथ 5 नहीं है it means that 4 generator नहीं हो रहा a par 4 generator नहीं हो रहा 5 ता gcd 6 टे साथ च्या है, 1 है it means that यह element या generator हो जाए रहा तो generators खोन खोन से आ रहे generators are a and a par 5 और इसमें ट्या है number of generators आप देखो वो इतने आ रहे हैं, 2 generators आ रहे है, 5 6 टे बराबर आ रहे है 5 6 हम देखें दे वो आजाए रहा 5 2 इन्टो 5 3, क्योंटी 2 और 3 टा gcd चाहे 1 है then 5 2 आप देखो दे वो आए रहा 2 पार 1 माइनस 2 पार 0 which is 1, 5 3 देखें दे तो 3 पार 1 माइनस 3 पार 0 which is also, 3 पार 1 is 3, 3 पार 0 is 1 तो यह आए रहा 2 तो यह टिस्टे बराबर आ रहे है, 2 टे बराबर आ रहे है तो एक ऐसा साइक लेट रोप जिस्टा ओडर 6 है तो उसमें जन्रेटर इतने आएंडे, 2 जन्रेटर आएंडे जो अभी हमने रिजल्ट चिया उससे आप क्या डिराइव कर जरते हो चिए अडर आपने क्योई इंटीजर लिया टे एन इंटीजर टे जो टिस्ट में भी लोन कर रहे है जेड एन में भी लोन कर रहे है इस जन्रेटर if and only if gcd of t and n क्या हो रहा वन हो रहा तो जेड एन के जो जन्रेटर होंगे उन्ती बात टी रही है पर एट लिया एंट रोट क्या ले रहे है हम एट ले रहे हैं तो k in z8 इस जन्रेटर if and only if gcd of k and 8 is 1 तो k zn में भी लोन कर रहे है इस जेड वो क्या हो रहा जीरो वन टू अप टू सेवन हो रहा तो 0 टा gcd 8 के साथ बन नहीं है इस जन्रेटर नहीं है आप देख रहे हो यहां पर z8 की हम बात कर रहे हैं तो z8 में यह elements आ रहे हैं कि यह जो हो सकते हैं जीरो हो सकते हैं 1 हो सकते हैं 2 हो सकते हैं आप टू 7 हो सकते हैं तो 0 टा gcd अडर आप टो देखने हैं यह generator से हो रहे हैं 0 टा gcd 8 के साथ बन नहीं आ रहे हैं यह generator नहीं है तो यहां से जड्रेटर्ट चे जो जण्रेटर्स आ रहे हैं वह क्या सकता है,цог ऐसे जण्रेटर्स आ रहे हैं जो हमने last theorem टी है, उस रिजर्ड ची help से हम इस तो देख रहे हैं। कैसे आपको पता है, ZN जो होता है, वो ट्या है, it's slightly group है और 1 से generate होता है, ये चीज़ हम पहले से तर चुटे हैं, ZN जो है, वो it's slightly group है और 1 से generate हो रहे हैं। और इस slightly group टा जो order है, वो टितना है N है, तो last theorem क्या थी, ZN is, if ZN is, G is generated by element A, and the order of G is N, then ZN is generated by this element 1 by 1 par T, if and only if GCD of T and N is 1, order T and N तर GCD 1 हो रहा, तो ZN 1 par T से generate हो रहा, आपको पता है, T रहां से वेरी टरता है, 0, 1 up to N-1 तर वेरी टरता है, तो यहाँ पे 1 क्रो जब आप T times update चरूँड़े, और T N से छोटा है, positive non-negative integer है, तो it is T बराबरा जाए रहा, exactly T बराबरा जाए रहा, तो यहाँ पे actual में त generated by the element T, if and only GCD of T and N is 1, तो वही चीज हमने यहाँ लिठी है, the element T in ZN is generator, if and only GCD of T and N is 1, तो आपके पास त्याहार है, T is generator तभी हो रहा, जब T and N तर GCD 1 हो रहा, और ZN is cyclic रूप है, तो इसमें त्या है, number of generators T बाद तर होंदे, वोट इतने आ जाएंदे, number of generators in ZN is equal to 5N, चुन्ति ZN is cyclic group है, एक finite cyclic group है, तो इसमें generators कितने होंदे, YN generators होंदे, अब हम यहाँ पे infinite cyclic group टी बात नहीं टर रहे, T यह अदर आपके पास कोई infinite cyclic group है, तो उसमें कितने generators आने वाले हैं, यह हम बाद में देठेंदे, जब हम isomorphism टर टरंसेप्ट पड़ेंदे, उस्ते theorem of cyclic group टे बारे में, तो इसमें त्या बोला रहा है, सबसे पहला रिजल्ट आपको अल्वरेडी पता है, जब आपको ही subgroup ले रहे हो, तो वो भी त्या आने वाला है, cyclic आने वाले, subgroup होड़ा, वो भी त्या होड़ा, cyclic ही होड़ा, अज़र आपको टी रही है, अब सेटि हो रहा है, और G टा जो order है, वो त्या है, N है, तो क्या बोला रहा है? अटर आपकोई भी subgroup लोंगे, तो उस ensuite जो order होड़ा, उस subgroup टा जो order होड़ा, वो इद डिवाईजर होड़ा, Entra, subgroup टा जो ada होड़ा, वो इद डिवाइजर आने वाला है, Entra, for example, आपने group टा outer लिया 12 तो टूसी सबगूरुप जो ओडर होड़ा वो ध्या हो सकता है 5 नहीं हो सकता 25 डिवाईजर नहीं है 12 तो ओडर आपको पता है हमेशा इत्तपॉजिटिव इंटीजर होते है इड्मेंगर ऑडर जो होड़ा वो यातों या तो 1 हो सकता है या 2 हो सकते हैं या 3 या 4 या 6 या 2 यही पॉसिबिलिटीज है देन आपको बोला गए है इफ टे इस पॉजेटिव डिवाइजर ओफ N देन जी हैस एट्टली वन सब्डूरूप ओडर टे अड़र आप टे कोई एटल पॉजेटिव डिवाइजर ले रहे हो N रहा तो जी टे पास एट सब्डूरूप होड़ा इसेटली एट सब्डूरूप होड़ा इसेटली वन सब्डूरूप होड़ा ना वन से जादा होड़ा ना वन से टम होड़ा 8 subgroup होड़ा जिस्ता order क्या है T है और वो subgroup क्यों सा होड़ा ये subgroup होड़ा जो A पार N by T से जनरेट हो रहे है तो यहां से आपके पास ट्याट include हो रहे है तो यह अगर आपको फाइनाइट साइटली डूरूप ले रहे हो तो उसमें number of subgroups टितने आने वाले है subgroup जो होड़ा वो ट्या होड़ा diviser होड़ा उस subgroup टा order जो होड़ा वो एक diviser होड़ा enter और हर एक diviser हर एक positive diviser चे टोरोस्पोंडिन आपको एट ही subgroup मिल रहा है तो यहां से आपके पास ट्यार है number of subgroups in a slightly group of order N is equal to number of positive divisors of N तो जितने positive divisors होड़े N चे उतने ही आच्या होड़े आपके पास subgroup आने वाले हैं अजर साइटली ग्रूप टा ओड़ा चाहे N पर एक्जामपल आपने क्या लिया Z12 लिया Z12 आपको पता है एट साइटली ग्रूप है और इस साइटली ग्रूप टा ओडर कितना है 12 है इट मेंस एट इस्टे subgroups टितने होड़े Z12 में subgroups टितने होड़े जितने positive divisor है 12 ते positive divisor आपको पता है त्यसे निटाले जाते है 12 ती जो prime factorization है वो त्या है 2 पार 2 इंटो 3 पार 1 तो positive divisor ते आजाएंगे 2 प्लस 1 इंटो 3 प्लस इंटो 1 प्लस 1 2 प्लस 1 इस 3 1 प्लस 1 इस 2 तो यह आएंगे 6 positive divisors आ रहें 12 इट मेंस तेट कितने subgroups हो जाएंगे Z12 के 6 subgroups हो जाएंगे तो यह टिस टे बराबर है tau n के बराबर है यह चीज हमें बता है इस टे नोटेशन हम क्या योज़ टरते हैं tau n योज़ टरते हैं और आपको इस थ्वरम से क्या पता चल रहे है आपको इट्सेकली पता चल जा रहे है तो आपको सारे subgroups टे बात चरनी है तो सबसे पहले हम देखते हैं 12 टे divisors तो जो पॉज़ेटिव डिवाइजर से 12 टे वो टोन टोन से है 1, 2, 3, 4, 6, and 12 तो क्या बोला रहे है हर एक पॉज़ेटिव डिवाइजर चे टोड़ास्पोंडिंट आपको एट सब्रूप मिल रहा है जिस्ता ओडर ट्या है ट्री है और वो सब्रूप ट्रोन सा है A पार N by T से जो जन्रेट हो रहा है तो हमारे पास इस 1 के टोड़ोस्पोंडिंट एट ऐसा सब्रूप मिले रहा जिस्ता ओडर 1 है और ये ट्री से जन्रेट होड़ा A पार N by T से N यहां पे ट्या है आपटे पास 12 है T आपटे पास ट्या है ये वैल्यूस जो है वो ट्या है T ये टी वैल्यूस है तो N 12 है और T 1 है तो ये आइड़ा 12 by 1 तो ये ट्री से बराबर आ रहा है A 12 टे बराबर आ रहा है और A 12 ट्या होने वाला है 8 अडर जीता ओडर 12 है तो 8 अडर भी 12 है तो यह त्या है आईडेंटिटी अलिमेंट है जना आप से आपके पास इससे सबडूरूप चनरेट हो रहा तो यह आपके पास 8 ऐसा सबडूरूप में लेडा जिस्ता ओडर 2 है और वो सबडूरूप चनरेट हो रहा जो इस एलिमेंट से जनरेट हो रहा यहाँ पे अटी वैल्यू 12 है और के टी वैल्यू 2 है तो यह आज़ा आईड़ा 6 तो A पार 6 से जो जनरेट हो रहा है यहाँ पे क्या आएड़ा 12 by 3 that is a par 4 से जो जनरेट हो रहे है यहाँ पे आएड़ा 12 by 4 which is a par 3 से जो जनरेट हो रहे है यहाँ पे आएड़ा 12 by 6 तो a par 2 से जो जनरेट हो रहे है यहाँ पे आ रहे है जो a से जनरेट हो रहे है इस subgroup order कितना है 1 है इस subgroup order कितना है 2 है इस subgroup order 3 है और इस सब्डूप्ता ओडर पोर, similarly इस्टा सिट्स इस्टा ट्वेल्ट, तो हम क्या लेठें जे, सब्डूप्स ओफ जी, और ट्रॉन ट्रॉन से है, जो यहां से ए से जनरेट हो रहे है, इस्टा ओडर वन है, इस्टा ओडर इस में सिर्फ ए ठी अलिमेंट आ रहे है, आइडेंटिटी अलिमेंट, देन ए पार सिट्स से जो जनरेट हो रहे है, तो इस्टा ओडर इस सब्डूप्ता ओडर जो है, वो एपार 4, इस सब्डूरूप टा ओडर जो है, वो क्या है, 3 है, तो इसमें 3 एलिमेंट्स आ रहे है, एपार 4, तो जब आप 2 टाइम्स उप्रेट करेंगे, 8, एपार 4 तो हम जब 3 टाइम्स उप्रेट करेंगे, that is identity, तो अदला सब्डूरूप हो जाए रहा, एपार 3 से जो ज तो इसमें एलिमेंट्स जो आएंगे, एपार 3 टाओडर आप देज सकते हो, इस टाओडर 4 है, तो एपार 3 टाओडर भी क्या होने वाला है, 4 होने वाला है, it means that इसमें टून-टून से एलिमेंट आएंगे, let's say येट एलिमेंट है जी, तो इसमें एलिमेंट आ रहे है, जी जी पार 1, जी पार 2, जी पार 3, तो एपार 3, पार 0 आप टरोटे, ये आए, एपार 3, पार 0, एपार 3, पार 1, एपार 3, पार 2, एपार 3, 3 तब कि यहां पे चले रहा, तो ये टिस्टे बराबर आ रहा है, इस्टा मतलब क्या है आइडेंटिटी, इस्टा मतलब है एपार 3 इस्टा मतलब है A par 6, इस्टा मतलब है A par 9, इसी तरह से यह क्रोंसा होड़ा, A par 2 से जो जनरेट होने वाला है, वो सबड़ों क्रोंसा होड़ा, A par 2, par 0 तरेंडेंगे, तो यह आएड़ा इडेंटिटी, then A par 2, then A par 4, then A par 6, A par 8, A par 10, then इस्टे बाद जो A से जनरेट हो रहे है, तो इस्टा ओडर 12 है, it means that यह ग्रूप इटसेल्फ हो जाए रहा, तो यह तिस्टे बराबर है, जीटे ही बराबर है, तो 6 सबडूप सारे, जो सारे ते सारे हमने लिखती हैं, ओके, तो अभी तथ हमने जो पाइनाइट साइटली डूप पड़े हैं, जो वो टोंसे हैं, के बारे में अपने पड़े हैं, तो आपको क्या पाता है, यह स्ट जो साइटली डूप है, और इसंटूप का ओडर 19 है, तो पंडामेंटल थिवोरम उफ साइक लिटुप क्या बोलती है, जैदट आपकेस क्योवी positive divisor पाहे हो ले यह ओं तो आपके पास एठ साजारा ईट तो यह टिस्टे बराबर होने वाल है आप 1 to n by 3 टाइम्स ओप्रेट चाह रहे हो तो यह आज आए रहा है तो यह जो सब्रूप्स होंदे वो त्या होंदे इस टाइप के दिखने वाले हैं तो ट्या लिखा है त्या आप टोई डिवाइजर ले रहे हो एंटा टोई पोजिटिव डिवाइजर लिया ठी तो आपके पास एक यूनीट सब्रूप में ले रहा जिस्टा ओडर टे होड़ा और वो सब्रूप्सा होड़ा जो एंड बाइट चे से जनरेट हो रहा है तो जै तो यह हो सकता है वन हो तो आपके पास एक सब्रूपाइड़ा एच वन हुआ तो आपके पास सब्रूपाइड़ा है एच वन जो एट से जनरेट हो रहे है एट से जनरेट होने वाट्रा मतलब है एट जो है वोटिस्टे इक्विविलेंट है जो जो जीरो से जनरेट हो रह है then h3 आपके पास it subgroup आए रहा TAT value then आपने लिए 4 तो आपके पास subgroup आ रहे है जब 2 से generate हो रहे है h4 आपके पास क्या जाए रहा जब TAT आपने लिया 8 तो आपके पास यह subgroup पाच आए रहा तो 0 का order h1 का order क्या है 1 है it means that इस रूप्ता भी 0 ता order भी त्या है 1 है तो यह element इसमें 80 element आए रहा 0 element then इस subgroup आज़ो ओडर है वो तितना है यहां पर क्या थी 2 थी आपके यहां पर 2 ले रहे हो तो इस subgroup आज़ो ओडर है वो तितना है 2 है it means that इसमें 2 elements आए 4 पार 0 and 4 पार 1 तो 4 पार 0 ता क्या मतलब है यह आप क्या ले रहे हो identity element यह ता 4 को हम बन time update दर रहे है then यहां पर इस subgroup आज़ो ले रहे हैं वो क्या ले रहे है 4 ले रहे है तो यह 4 है तो it means that इस तूटा जो ओडर है वो तितना है 4 है तो यहां पर 4 elements आए 2 पार 0, 2 पार 1, 2 पार 2, 2 पार 3 2 पार 0 ता क्या मतलब है identity element that is 0 2 पार 1 ता मतलब 2 अट्रो 1 टाइम सोप्रेट कर रहे है 2 आए रहे दन यह 4 दन यह 6 then यहां पे 1 टाउडर क्या हो जाए रहा and 80 value हम यहां पे क्या ले रहे है 8 ले रहे है तो 1 टाउडर जो है वो त्या है 8 है तो इसमें 8 elements आएंगे 1 पार 0, 1 पार 1, 1 पार 2, अब टू 1 पार 7 तो यह क्या हो जाए रहा 0, 1, 2, अब टू 7 which is equal to Z8 तो आपके पास 4 सब्रूप्स आ रहे हैं ट्रोन ट्रोन से H1, H2, H3 and H4 अब आपको देटने एक finite citli group में इक particular order चे इतने elements हैं पर एक्जांपल Z12 लिया आपने तो आपको देटने है order 2 चे इतने elements आएंगे order 3 चे इतने elements आएंगे order 5 चे इतने elements आएंगे यह चिज़ आपको देटने हैं तो यह भी हम fundamental theorem of citli group ची help से बता सकते हैं इसमें पर्टितुलर उडर खे कितने एलिमेंट होने वाले हैं तो जैसे हमने Cart sih limit लिया हम लेट से हमारे पास its spoiler psychology group है जो आसे जन्रेट हो रहे है औरीिσα parler एकभानपर एपक्ताई उटाया हमने जी प्रॉम जी सच लेट order of g च्या है d है तो अब आपटो च्या पता है g से क्या हो रहा g से आपटे पास आपटो पता है यह हमेशा क्या होता है subgroup होता है तिसी group रहा और इस element तो order d है it means that यहाँ पे इस subgroup में इतने elements आएंगे d elements आएंगे z पार 0, z पार 1 up to z पार d-1 तो यहाँ से ट्या conclude हो रहा है कि यह ट्या है it subgroup है g तो यह subgroup आया g अर इस subgroup रहा order कितना है d है और इस group रहा order कितना है n है तो by fundamental theorem of cyclic group आपटो पता है कि order of subgroup divides the order of group तो यहाँ पे d जो होना चाहिए वो divide करना चाहिए n group तो यहां से आपके पास condition आ रही है कि d divide टरना चाहिए n डो तो order d divide नहीं टर रहा n डो तो यहां से आपके पास ट्या निटल के आ रहे if d does not divide n then number of elements of order d in g इतने हो जाएंगे 0 तो यहां भी ऐसा element नहीं हो डा जिस्ता order d हो डा अडर d divide नहीं कर रहा n डो अब लेट्स से सेटिंट चेस लेते हैं जब d divide कर रहा है n डो तो आपको देखना है थी number of elements of order d कितने होने वाले हैं g में तो आपने को यह element लिया g हमने एक element लिया g से such that order of g is d तो आपको पता है g से एक subgroup generate होडा और इस subgroup टा order कितना होडा d होडा फिर लेट्स से आपने एक दूसरा element लिया हमने एक another element लिया g dash from g such that order of g dash ट्या है d ही है g dash टा order भी ट्या है d है तो g dash से भी आपको पास एक another subgroup generate होडा और इस subgroup टा order जो होडा वो ट्या होडा d ही होडा बट आप टो ट्या पता है fundamental theorem of cyclic property help से तो आपके पास एक unit subgroup मिलता है जिस्ता order d है it means set यह जो subgroup है और यह जो subgroup है दोनों तो टुट्या होना पड़े रहा सेम होना पड़े रहा क्योंकि fundamental theorem of cyclic group बोलती है कि आपके पास unit subgroup होता है order data तो यह दोनों subgroups तो सेम होना पड़े रहा तब ही आपके पास unitness ID तो यहां से आप तो क्या पता चल रहा है हमने यह subgroup लिया order data और आपने एक दूसरा subgroup लिया जिस्ता order d है तो g dash जो हो रहा वो त्या हो रहा इसी subgroup में बिलोन तरे रहा तो सारे order D टे elements जो होंड़ें, यहां से आपको क्या पता चल रहे हैं, तो order D टे आप जो elements लोंड़ें, वो सारे टे सारे इस subgroup में present हो रहे हैं, जो G से generate हो रहे हैं, तो यहां से हमारे पास ये conclusion निदला, कि all elements of order D is present in this subgroup, जो G से generate हो रहे हैं, और G टा order क्या है, D है, तो इस sub group में कितने elements है, order D टे सारे टे सारे elements, G में जो order D टे elements है, वो सारे टे सारे इस subgroup में present है, तो इस subgroup में जितने elements हो रहे हैं, उतने ही elements हो जाएंगे order D टे G में, तो इस ते अलावा आपके पास कोई और element नहीं है, जिस्ता order D है, सारे टे सारे order D टे elements इस subgroup में present है, तो आपक आपने इनलिंट लिया ओडर डी ता it means that वह त्या होड़ा इससब्रूप टा जनराफ हो डा च्वणती अडर इनलिंट था पाइनैट शैटली डूप में अलिमेंट-ड साइनली में पाइनलिक्न डूप रंडर बराबर है टो प्या यदि रल नर 10 अब लिए 240 धो यद्याा तो यहां पर आपके पास त्या रा उटलै इस सब्रूप में नमबर औफ जन्रेटर है इट मिन्स एट ओडर डिट एलेमेंट्स ची में इतने हो जाएंगे फाइडी हो जाएंगे So it means that यहां से आपके पास आया तो नमबर ओफ एलिमेंट्स ओफ ओडर डी इन जी टितने हो जाएंगे फाइडी हो जाएंगे अज़र डी डिवाइड नहीं टर रहा एंडरो तो जीरो एलिमेंट्स होंगे ओडर डी के जी में और अज़र डी डिवाइड टर रहा है अज़र डी डिवाइड टर रहा है एंडरो तो ओडर डी टी एलिमेंट्स टितने होंगे जी में पाइडी होंगे तो जैसे अब एक वोशन हम देखते हैं आपको बताने एक पर्टिटुलर ओडर चे कितने elements है Z4 X Z6 में तो हमारे पास group जो है Z4 X Z6 Z8 के बारे में आपको पता चुल चुट है ठी एक particular order के कितने elements होते है order D divide नहीं टर रहा एंटो तो टोई भी element नहीं होता order D टा और order D divide टर रहा है एंटो तो number of elements order D कितने होते हैं 5D होते हैं तो यहाँ पर 4 के जो devisors यह positive devisors वो तो इतने हैं 1, 2, 4 तो element ता order यह तो 1 होड़ा यह 2 होड़ा यह 4 होड़ा क्योंकि order D divide नहीं टर रहा element ता order 3 नहीं हो सकता च्योंकि 3, 4 तो divide नहीं टर रहा तो यहाँ पर elements ता जो order होड़ा possible order जो होड़ा वो या तो 1 होड़ा या 2 होड़ा या 4 होड़ा यहाँ पर elements टा जो order होड़ा वो या तो 1 हो सकते हैं या 2 हो सकते हैं या 3 हो सकते हैं या फिर 6 हो सकते हैं तो अज़र आप बात चाड़ो possible order in Z4 cross Z6 वो क्या क्या आ जाएंजे अब यहाँ से हमने let's say element order 1 उठाया और यहाँ से एक element उठाया जिस्टा order 1 है तो आपके पास Z4 cross Z6 में उस element order क्या हो जाए रहा 1 हो जाए रहा अब यहाँ से 1 उठाया यहाँ से 2 उठाया तो element order आपके पास आ रहा है 2 यहाँ से 1 यहाँ से 3 तो 3 आ रहा है तो यहां से 1 उठाया Elcte Water, ilcte, ultimate चे उठाया उस्ता उडर 1 है। यहां से जो element उठाया उस्ता उडर 6 है। तो आपके पास Z4 cross Z6 में उस element तो अडर क्या जायरा 6 आजायरा अब लेट से यहां से हमने एक element उठाया A1 जिस्टा order 2 है यहां से एक element उठाया A2 जिस्टा order 2 है तो A1, A2 टा order Z4 cross Z6 में कितना हो जाए रहा 2 LCM of 2 and 2 then 2 and 2 आपने उठाया 2 and 3 आपने उठाया तो आपके पास LCM जो आ रहा है वो 6 आ रहा है यहां पे repetition हो रही है X3 उठाया तो आपके पास element ठाओडर 12 आएगा 4 and 6 आपने उठाया तो element ठाओडर हमारे पास चितना आ रहा है 12 ही आ रहा है तो elements ठाओडर या तो 1 होडा Z4 cross Z6 में यह 2 होडा यह 3 होडा यह 6 होडा यह 4 होडा यह 12 होडा तो अब बात चरते हैं number of elements of order 1 कितने होंगे है। order one के elements आप डेखने हैं Z4 x Z6 में च्तितने होंदे तो 1 डब आई रहा है जब यहाँ से आप elements konor 1 उठा रहे हो और यहाँ से elements konor 1 उठा रहे हो तो order one के element Z4 में चितने हैं order one के elements by one है तो ये टीस्ट ये बराबरा जाए रहा बन स्क्राइस आप पर जाए रहा तो order 2 टब टब आ रहा है जब आप यहां से element ता order 1 उठा रहे हो order 2 के लिए बात करनी है तो यहां से हमने element ता order 1 उठाया और यहां से element ता order आपने 2 उठाया तो आपके पास 2 आ रहा है then let's say यहां से हमने element ता order 2 उठाया और यहां से element ता order 1 उठाया तो आपके पास 2 आए रहा यहां से 2 उठाया और यहां से भी 2 उठाया तो भी आपके पास element order 2 आ रहा है तो इस इतना बन जाए रहा है इस पेर चे लिए आपके पास इतने elements आए रहे जब आपने यहां से element order 1 उठाया और यहां से element order 2 उठाया तो यह आई रहा 51.52 प्लस 52.51 प्लस 52.52 तो इसटो आप देखोंगे 51 is 1, 52 भी 1 होते हैं तो यह 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 3 बन जाए रहा तो order 2 टी elements आपके पास इतने आ जाएंगे 3, order 1 की elements आपके पास इतने आ रहे हैं 1 then order 3 के बात चरते हैं तो order 3 आपके पास टब डब आए रहा जब हमने यहां से element आउडर 1 उठाया और यहां से 3 उठाया then यहां से हम 3 नहीं उठा सकते हैं तो सिर्फ 8 ही choice है जब आप यहां से element आउडर 1 उठा रहे हो यहां से element the order three उठा रहे हो तो यह पितना बंजाँ डा 5 1 dot 5 3 5 1 is 1 5 3 is 2 तो यहाँ तो then order 4 चे बात चाहने है elements to order कितने elements ओंठे order 4 चे तो order 4 कब बाए रहा जब लेटससे यहां से हमने element the order 4 उठाया यहां से element the order 5 उठाया then यहां से 4 ऊठाया, यहां से 2 ऊठाया, तो आपके पास आ रहे है, then लेट से आपने यहां से 2 उठाया, तो यहां से 2 हम ऊठाने सकते, तो दो ही चोईस है, यहां तो 4 1 या फिर 4 2, तो 4 1 जब यहां से element to order 4 उठाया यहां से element to order 1 उठाया तो आपके पास आ रहे 54.51 प्लस जब यहां से 54 then 52 तो 54 ती value 54 ती बराबर है 2 square तो यह होड़ा 2 square minus 2 par 1 तो यह ती ती बराबर आ जाए रहा 2 ते बराबर आ जाए रहा तो यहां पे 2 आ रहे expert लिए फिपल यहां रहे तो 4 तो order 4 के elements इतने हो जाएंगे 4 then order 60 elements आपको देखने है चीक इतने आने वाले हैं तो order 60 elements जब Рबाएंगे जब आपने हम इहां से element than order 1 उठाया और यहां element than order sits उठाया then let's say हमने element than order 2 उठाया और यहां से आप element order 3 उठाओ तो भी आपके पास celsius आ रहे है then let's say यहां से हमने 2 उठाया और यहां से हमने celsius उठाया तो भी आपके पास celsius आ रहे है तो सिर्फ यही choices है 1 celsius 2 3 and 2 celsius तो यहां पे आपके पास π1.56 बने गए है then π2.5 3 then π2.56 तो 5 6 आप देखोंड़े 5 6 क्या से लिट सकते हैं 2.3 तो 2 and 3 टा चीसरी 1 है तो यह 5 2.5 3 हो जाए रहा 5 2 is 1, 5 3 is 2 तो यह टिस्टे बराबर आए रहा 2 के बराबर then π3 2 है तो यह आए रहा 2 यहार है 1 2 प्लस 2 प्लस 1 विच इस 5 तो 5 एलिमेंट्स आ रहे है then order 6 ते है then order 12 के elements आपको देखने हैं चितने आने वाले हैं तो लेट से हमने यहां से हम element order 1 नहीं उठा सकते तो लेट से यहां से हमने element order 2 उठाया तो भी आपके पास celsius 6 नहीं आए रहा तो भी आपके पास celsius 12 नहीं आए रहा अब लेट से हमने यहां से element to order 4 उठाया और यहां से element to order 3 उठाया तो आपके पास celsius 12 आ रहे है और यहां से element to order 4 उठाया यहां से element to order 6 उठाया तो आपके पास celsius 12 आ रहे है तो 2 x 2 is 4, then pi 4 is 2, pi 6 is 2, तो यह आए रहा, 2 x 2 is 4, तो यह आजाएंगे 8, तो 8 एलिमेंट से 12, तो अब इन्टो हम टाउंट चारहेंगे, तो यह इतने होंगे, तोटल एलिमेंट्स आजाएंगे, z4 x z6 में, z4 x z6 में टोटल एलिमेंट्स टितने हैं, 24, तो यह इस टे बराबर आजाए रहा, 1 प्लस 3, that is 4, प्लस 2, 6, 6 प्लस 4 is 10, 10 प्लस 5 पेस 15, 15 प्लस 8 आप्टरोडे, तो यह 23 आ रहे, तो यहाँ पे हमने में स्टेट रहे है, यह इस इतना आना चाहिए, 24 आना चाहिए, और यह 24 ही आ रहे है, तो अब एक सेंपल सा टोशन देखते हैं, आपको यह प्रूफ टरनेट यह आडर आपके पास एड़ूप है, जिस्टा ओडर 3 है, तो वो साइकलेट होड़ा, हमें क्या पता है, टी जी अडर एट पाइनाइट ग हमारे काम होजाएड वो, एलिमेंट गाह जाएडा, जनरेटर होजाएडा, इस डुफ टो जी हमारे पास गिवाड़ूप है, जिस्टा ओडर 3 है, तो ए में जी में तीन इलिमेंट से, लेट से, आइसे डैनोट आ रहे हैं, तो ई में यह एलिमेंट से, लेट से, बनाऊ तो तो वो त्याल सी हो दी, e, a, b, then e, a, b, binary operation, let's say binary operation तो star से देनोटर रहे हैं, e identity element है, तो यह रो आजाए जाए जी, e, a, b, first problem जो आजाए जाए जी, e, a, b, then a star a आप देखना है, तो पहले a, b देखते हैं, a star b एरर आप देखो, a star b जो हो रहा, वो आप देख सकते हो, ना तो a तो a बराबर हो सकता, अगर a हुआ, तो b identity हो जाए रहा, बट इस्टे identity element क्या है, e है, similarly ना ये b हो सकता, ना ये a हो सकता, ना b हो सकता, तो a थी choice बची, तो तो यह होना पड़े रहा, e होना पड़े रहा, then b star a आप देखोंडे, तो उस्टे पास भी a थी choice रहे जी, तो b होना पड़े रहा, वो b या a नहीं हो सकता, तो ये अडर b या a हुआ, तो a या b में से कोई a identity बन जाए रहा, तो यहां से आपके पास chart conclusion इटल ते आ रहे है, तो a जो inverse है, a b और b ये आपके पास identity आ रहे है, it means that a जो inverse है, वो तिस्टे बराबर है, b ते बराबर है, अब ह हुआ, तो a identity हो जाए रहा, अब आप तो देटने हैं, त्या ये e हो सकता है, तो अडर ये e हुआ, तो यहां से आपके पास क्या आ जाए रहा, a is equal to a inverse, which is contradiction, because eta inverse जो है, वो त्या है, b है, a नहीं है, तो it means that a square ना तो e हो सकता, ना a square a हो सकता, तो इस्टे पास a थी choice बची, जी choice तो क्या होना पड़े जा, a होना पड़े जा, अब हम element a टाउर देखते है, a टाउर इतना है, a टो one time operate चार रहे हैं, तो e आ रहे, a टो two times operate चार रहे हो, तो आपके पास b आ रहे, a तो three times operate चार रहे हैं, तो आपके पास चार रहे, a square dot a, which is b dot a, b dot a त्या है, identity है, it means that यहां से chart include हो रहे order of a जो है वो त्या है 3 है तो order of a जो आया वो तिस्टे बराबर आया group ते order चे बराबर आया and g आपते पास क्या है finite group है g is finite तो यहां से chart include हो रहे g जो है वो a से generate हो रहे यह group जो हुआ वो त्या हुआ साइट लिठ हुआ और वो a से generate हो रहे है तो अब एक मैं रिजल्ट लिठ रही हूं इस्ता प्रूफ मैं नहीं लिठ रही यह प्रूफ टरना टापी इसी है त्या है आपके पास रिजल्ट एच वन रॉस एच टू इज़ इज़ गूरूप ऑफ जीवन रॉस जीटू if and only if h1 is a subgroup of g1 and h2 is a subgroup of g2 तो h1 रॉस h2 आदर subgroup है g1 रॉस g2 टा it means that h1 subgroup है g1 रॉस जीवन टा और h2 subgroup है g2 टा यह आपके शोटरना है और अड़र आपको D1 है थी H1 सबडूरूप है G1 रा H2 सबडूरूप है G2 रा तो आपको शो टरना है थी H1 रोस H2 सबडूरूप होडा G1 रोस G2 तो ये एक exercise है आपको शो टरना है थी ये true है आपको ये theorem त्या तरनी है प्रूफ तरनी है तेन आजे मैंने टो रिजल्ट लिठा है इसमें च्या पोला है ति अगर आपको बताना हो ति ओडर डी टे साइटलिट सब ग्रूप्स टितने होंडे एट पर्टिटूलर डुप में आपके पास एट रूप है जी हो सकता है ये इनपाइनाइट हो हो सकता है ये पाइनाइट आपको देखने है साइटलिट सब ग्रूप्स ओडर डी टे चितने होंडे तो वह तिस्टे बराबर हो रहा ओडर डी टे जितने एलिमेंट्स होंडे जी में अपोन फाइट डी टे बराबर होंडे तो यहां पर सिर्फ साइटलिट सब ग्रूप्स टी बात दी रही है ति सा तो फॉर इचामपल जैसे आपने ग्रूप लिया हम ग्रूप ले रहे हैं Z2 ग्रोस Z4 इसमें आपको देखने हैं ओडर 4 वर स्ट यह ग्रूप आपको यह निटालने आपको अनकुप स्ट इच्टलिट जटते हैं लिए इनमबर ओफ आनमडर औव शांडि Roman ऑडर 4 देखने एनल इन थेसमें यहां पे elements पॉसिबल order चाहे 1 & 2 यहां पे possible order चाहे 1, 2, 4 तो जब आप यहां से element तो order 1 उठा रहे हो और यहां से element तो order 4 उठा रहे हो तो आपके पास चाहे रहा LCM 4 आए रहा यहां से element तो order 2 उठाया यहां से element तो order 4 उठाया तो आपके पास LCM 4 आ रहा है तो यह आ जाए रहा 5 1 is 1, 5 4 is 2, then 5 2 is 1, 5 4 is 2, तो यह आ रहा है 4, ओडर 4 एलिमेंट्स G में कितने आए 4 आए, तो नमबर ओफ साइटलेट सब ग्रॉप्स तितने हो जाएंगे, ओडर 4 जे, नमबर ओफ साइटलेट सब ग्रॉप्स, ओफ ओडर 4 एंजी, इस एकवल तो नमबर ओफ एलिमेंट्स ओडर डी इंजी, ओडर 4 इंजी, विच इवल तो 4 अपोन 5 4, 5 4 आप देखोंगे, 5 4 इतना होते है, 2, it means that 2 elements आ रहे हैं, ओडर 4 ते, 2 cyclic subgroups आ रहे हैं, ओडर 4 ते, बट यहाँ पर नमबर ओफ सब ग्रॉप्स ओडर 4 जो है, वो इटवल नहीं है, 2 के, फोर इजांपल, जैसे आपने क्या लिया, हमने एक subgroup लिया, H आप एक subgroup ले रहे हो, जीटा, वो subgroup हमने टोन सा लिया, Z2 क्रोज, जो 2 से जनरेट हो रहे है, ओटे, यह जो है, यह ट्या है, इक subgroup है, Z4 ता, Z2 एक subgroup है, Z2 ता, it means that H ट्या होड़ा, एक subgroup होड़ा, जीटा लास्ट रिजर्ट से आप टो पता चल रहे है, H जो है, वो ट्या है, इक subgroup है, जीट, देन आप देच सकते हो, यह आप टो प्रूफ टरना है, टी, order of H जो है, इस subgroup टा, order कितना है, 4 है, देन सेटिंड चीज़ आप ट्या प्रूफ टरनी है, H जो है, वो cyclist नहीं है, ठीट टी, इस्टे पास प्रूइबी ऐसा element नहीं है, जिस्टा order 4 है, अटर आपके पास एक element मिल जाता, जिस्टा order 4 है, तो इक group क्या हो जाता, cyclist हो जाता, बट, यहाँ पे प्रूइबी element नहीं है, जिस्टा order 4 है, यह चीज़ आप पर दिखानी है, तो यहाँ से आप जो आ रहे हो त्या आ रहे है, फोर आ रहे है, उठे